Hello friends, स्वागत है आप सभी का। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे institute of chemical technology Mumbai की पूरी इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पर हम बी फार्मेसी की पूरी इन्फॉर्मेशन देखने वाले। बीटेक बीई इंजीनियरिंग की अगर देखना है तो आपको ऑलरेडी वीडियो अपलोड है, नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये एक गवर्नमेंट कॉलेज है बी फार्मेसी का, महाराष्ट्र का। और यहाँ पर ऑल इंडिया रैंक की अगर बात की जाए, ऑल महाराष्ट्र रैंक की नंबर वन कॉलेज है, पूरे महाराष्ट्र के अंदर सबसे बेस्ट कॉलेज है बी फार्मेसी के लिए। और ऑल इंडिया के अंदर इसकी N I R F ranking है सेवेंथ। इस साल थोड़ी सी नीचे गई है, लास्ट ईयर फाइव ही थी। ओके, तो यहाँ पर हम पहले इंस्टीट्यूट इंफॉर्मेशन देखेंगे, उसके बाद कोर्स की इंफॉर्मेशन और placement और फीस स्ट्रक्चर और Previous year cut off. तो सभी इंफॉर्मेशन आपको वन बाय वन मिलेंगी, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। तो इंस्टीट्यूट इंफॉर्मेशन की अगर बात की जाए तो D T code three thirty thirty six है। तो ये जब भी आप ऑप्शन फॉर्म फिलअप करेंगे तो जब आपको ये लगेगा। उसके बाद A I C T application number, permanent A I C T application number important नहीं है, बस आप ए आई सी टी की वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं बस। उसके बाद यहाँ पर अगर ये रीजन है और यहाँ पर पिन कोड है। इस्टेब्लिशमेंट ईयर की अगर बात की जाए तो नाइनटीन थर्टी थ्री, मतलब काफ़ी ओल्ड कॉलेज है, इंडिपेंडेंस से पहले का भी है ये। और बी फार्मेसी की इस्टेब्लिशमेंट ईयर जो है तो नाइनटीन फिफ्टी एट है। उसके बाद अगर बात करें हम how to reach, मतलब किस तरह से आप यहाँ पर पहुँच सकते हैं। रेलवे स्टेशन नियरेस्ट की अगर बात की जाए, central railway station one kilometre, nearest bus stand Maheshwari Udyan. उसके बाद यहाँ पर जो फाइव हंड्रेड मीटर्स की दूरी पर है और नियरेस्ट एयरपोर्ट एट किलोमीटर है। और हॉस्टल सीट्स की अगर बात की जाए फ्रेंड्स, तो यहाँ पर हॉस्टल बॉयज़ के लिए और गर्ल्स के लिए दोनों के लिए अवेलेबल है। टोटल फाइव हॉस्टल्स है। और यहाँ पर आपको जो है तो बेनिफिट क्या मिलता है कि नाइन्टी सीट्स जो है ये बॉयज़ के लिए है फर्स्ट ईयर, और सेकेंड ईयर के लिए मतलब फर्स्ट ईयर गर्ल्स के लिए थर्टी फाइव सीट्स है हॉस्टल के अंदर। और यहाँ पर जो फीस स्ट्रक्चर है ये भी हम देखेंगे। तो फीस स्ट्रक्चर की अगर बात की जाए तो यहाँ पर fees structure eighty five thousand three hundred and fifty rupees ये कॉलेज की फ़ीस है। और इसके बाद जो है आपकी हॉस्टल फ़ीस की अगर बात की जाए तो यहाँ पर twenty three thousand rupees double seated and more, hostel number one, hostel number two, hostel number three और हॉस्टल नंबर फाइव। तो ये आप सभी की फ़ीस पर ईयर, और यहाँ पर टोटल कैपेसिटी दी गई है और यहाँ पर जो है तो बाकी के सभी इंफॉर्मेशन दी गई है, डबल सीटेड एंड मोर। तो यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप भी मिलेंगी। जो महाराष्ट्र के स्टूडेंट है, ओ बी सी कैटेगरी है तो इसकी आपको फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप मिलती है। ओपन कैटेगरी है, आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो भी आपको स्कॉलरशिप मिलेंगी। तो यहाँ पर स्कॉलरशिप का क्राइटेरिया भी मैं आपको बताऊँगा बहुत जल्द, तो आने वाले वीडियोस में हम स्कॉलरशिप का भी देखेंगे। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पर placement की बात कर लेते हैं, जो काफ़ी किसी भी स्टूडेंट के लिए सबसे इम्पोर्टेंट होता है कॉलेज का placement चेक करना। तो प्रीवियस थ्री ईयर का placement यहाँ पर दिया गया है, two thousand eighteen nineteen, two thousand twenty twenty one और टू थाउजेंड नाइनटीन ट्वेंटी। तो यहाँ पर अगर बात करें हम टू थाउजेंड एटीन नाइनटीन की, तो सेवन स्टूडेंट प्लेस हुए हैं out of twenty eight student. तो यहाँ पर twenty eight pass out student है और उसमें से सेवन जो है प्लेस हुए हैं। लेकिन यहाँ पर जो सेवनटीन स्टूडेंट है ये हायर स्टडीज़ के लिए सेलेक्ट हुए हैं, मतलब एम फार्म कह सकते हैं आप या फिर कोई भी हायर स्टडीज़। और यहीं अगर नाइनटीन ट्वेंटी की बात की जाए तो total fifteen student pass out हुए और यहाँ पर एट जो है वो प्लेस हुए हैं। और एवरेज पैकेज आप यहाँ पर देख सकते हैं seven lakh rupees average package दिया गया है, यहाँ पर फोर लाख और यहाँ पर फाइव लाख। तो इस कॉलेज में अगर बी फार्मेसी आप कर रहे हैं तो मैक्सिमम स्टूडेंट एम फार्मा के लिए जाते हैं, क्योंकि maximum student G PAT qualified होते हैं इस कॉलेज से। तो जी पैट क्वालिफाइड होने के बाद आपको एम फार्मेसी के लिए स्टाइफन भी मिलता है, तो उससे यहाँ पर जो हायर स्टडीज़ का परसेंटेज है वो ज़्यादा है। वहीं अगर placement की बात की जाए पी जी के बाद, मतलब एम फार्मेसी के बाद, तो यहाँ पर आप placement चेक कर सकते हैं। Out of eighteen student total twelve place हुए थे एटीन नाइनटीन में, और यहाँ पर टू थाउजेंड ट्वेंटी में फोर्टीन प्लेस हुए थे और टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में थर्टीन प्लेस हुए। लेकिन हायर स्टडीज़ के अंदर आप जाएंगे तो यहाँ पर भी स्टूडेंट जो है हायर स्टडीज़ के लिए गए हैं, पी एच डी या कोई और आप कह सकते हैं। तो मैक्सिमम स्टूडेंट यहाँ से अगर आप बी फार्मा या एम फार्मा करते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट placement की गारंटी मिलेंगी और साथ ही साथ आप हायर स्टडीज़ के लिए भी जा सकते हैं, एम फार्मा पी एच डी जो भी है आपको करना। तो आगे हम previous year cut off देखेंगे। ओके, तो फ्रेंड्स यहाँ पर previous year cut off की बात की जाए तो ये एक ऐप है, ये ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मैं प्रोवाइड कर दूंगा, कॉलेज cut off नाम से प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। तो इसके अंदर सेपरेट सभी की cut off दी गई है, B pharmacy, D pharmacy, M pharmacy.
और गवर्नमेंट, सेमी गवर्नमेंट, प्राइवेट सभी की। तो यहाँ पर हम देखेंगे ict mumbai, ये institute of chemical technology Mumbai. तो इसके अंदर आपको क्या करना है, ये सीट टाइप के अंदर आपको चेक करना है किसी भी की cut off. तो सीट टाइप के अंदर हम ओपन कैटेगरी का लास्ट स्टूडेंट देखेंगे। तो यहाँ पर ये लास्ट है ओपन कैटेगरी का स्टूडेंट जिसकी रैंक है ऑल महाराष्ट्र रैंक जो है सैंतालीस है यहाँ पर मेरिट नंबर के अंदर। और जो है तो M H T C E T का स्कोर है ninety nine point eight seven seven five percentile. उसी तरह से यहाँ पर ओ बी सी का भी आप लास्ट कैंडिडेट देख सकते हैं, ये एल ओ बी सी के अंदर। तो यहाँ पर इसकी रैंक जो है वन ट्वेंटी सिक्स है और परसेंटाइल की अगर बात की जाए तो ninety nine point six seven है। और उसी तरह से अदर कैटेगरीज़ का भी यहाँ पर दिया गया है। सॉरी, यहाँ एल ओ बी सी का और एक कैंडिडेट है जो नीचे लास्ट में, तो यहाँ पर उसकी है टू थर्टी फोर रैंक। तो यहाँ पर आपको जो भी कैटेगरी के हैं आप स्टूडेंट, तो सभी की cut off मिल सकती है। तो यहाँ पर जो मैक्सिमम सीट्स है वो थर्टी सीट्स है और यहाँ पर थ्री जो सीट्स है नीचे अगर आप आएंगे तो ई डब्ल्यू एस के सीट्स है। तो ये ई डब्ल्यू एस की cut off है, आप ये भी देख सकते हैं। तो I hope आपको सभी चीज़ें समझ में आई होंगी। और कॉलेजेस की अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लीजिए। Thank you very much.